आपको ऑलरेडी इसका एक पार्ट दे चुका हूं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसे आप देख लीजिएगा। चलिएगा बढ़ जाते हैं, देखिए आगे देखिए अप्राइज। तो अप्राइज का मीनिंग यहां पर पूछ रखा है और इन्होंने स्पेशल बोल दिया कि आपको बेस्ट एक्सप्रेशन बताना है, मतलब आपको इसका क्या बताना है, सिनोनियम बताना है। तो देखो अप्राइज का जो सिनोनियम होगा, सबसे पहले इनको आप याद कर लीजिएगा। अप्राइज का मतलब होता है कि सूचना देना, ठीक है, किसी से अवगत कराना, तो सूचना देने को हम बोले तो इन्फॉर्म हो जाएगा, तो इसका बी वाला एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अप्राइज का मतलब क्या होता है, सूचना देना। एक होता है प्रेज, प्रेज का मतलब होता है प्रशंसा करना, किसी की बड़ाई करना, तो वो प्रेज हो जाता है। सर इनको अब आप याद कर लीजिए। एक होता है कंसील, कंसील का मतलब क्या होता है, किसी चीज को छिपा देना, छिपा देना। एक होता है असेस, असेस का मतलब होता है मूल्यांकन करना, ठीक है। चलो ये सब मैंने आपको समझा दिया। एक होता है पेरियोडिक, देखो पेरियोडिक ये कई बार पूछा गया है, तो पेरियोडिक का जो सिनोनियम हो जाएगा वो क्या है, ओकेजनली, ओकेजनल। तो ओकेजनल का मतलब जैसे कभी कभार आपने देखा ना होली दिवाली, ठीक है ना, तो वो ओकेजनली मतलब समय समय पर किया जाने वाला कोई भी काम, मतलब वो क्या कहलाता है, ओकेजनल कहलाता है। आगे देखो एक और इसमें इनफ्रीक्वेंट, इनफ्रीक्वेंट का मतलब होता है कभी कभी, यदा कदा धर्मस्य, तो यदा कदा उसे बोल सकते हैं। एक होता है कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस का मतलब होता है जो एकदम से क्या बोलते हैं हिंदी में से लगातार, ठीक है। एक होता है रेगुलर, वो भी होता है रेगुलर मतलब नियमित, विदाउट एनी ब्रेक। आगे बढ़ जाओ, ब्रेक। आगे आगे देखो ग्रूसम, ये ग्रूसम सर रिपीट हुआ है, याद कर लीजिएगा। ग्रूसम का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा डरावना हो, जिससे आपको डर लगे, एकदम बीभत्स, मतलब उसे बोलते हैं हाइडियस। तो हाइडियस भी क्या हो जाएगा, इसका सिनोनियम हो जाएगा, याद हो जाएगा ना। ग्रूसम का मतलब हो जाएगा हाइडियस। एक देखो सलन, सलन का मतलब होता है कि जो बिल्कुल एकदम चिड़चिड़ापन हो, उसे सलन बोलते हैं। एक होता है एग्जॉस्टिंग, एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टिंग, थका देने वाला, ठीक है, एग्जॉस्टिंग परफॉर्मेंस। एक है इंसल्टिंग, इंसल्टिंग तो हिंदी मतलब आ, क्या अपमान, किसी बेइज्जती करना, ठीक है, तो अपमानजनक उसे बोल सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं और देखो आगे देखो नैक, के एन ए सी के। अब इसका आपको क्या बताना है, इसका ऑपोजिट बताना है कि नेक का मतलब उल्टा क्या हो जाता है। तो याद कर लीजिएगा, नेक का मतलब होता है एकदम कौशल, एकदम बढ़िया, ठीक है, और इसका हो जाएगा, लेकिन यहां पर जो दे रखा है वो हो जाएगा डलनेस, जो एकदम सही नहीं हो, मतलब एक तरह से भौतरापन सा हो, उसे बोलते हैं, ठीक है। और रिपीटेड जो भी क्वेश्चन रहेगा वो मैं आपको समझा दूंगा ना, आप याद कर लीजिएगा। एक देखो टैलेंट, टैलेंट का मतलब क्या हो, जिसके अंदर प्रतिभा हो उसे बोलते हैं टैलेंट। एक होता है डेक्सट्रिसिटी, इसका मतलब होता है कोई भी किसी चीज में एक्सपर्ट होता है तो उसे बोलते हैं। एक होता है बैलेंस, बैलेंस का मतलब होता है संतुलन करना, पांच केजी इधर और पांच केजी इधर, तो ये सबका सब आपको डिस्कस करना है, याद हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं और एक और है पर्निशियस। देखो पर्निशियस का आपको यहां पर उल्टा बताना है कि पर्निशियस का उल्टा क्या होता है। पर्निशियस का मतलब होता है जो आपके लिए मतलब एकदम डेंजरस हो, हानिकारक हो, घातक हो, उसे बोलते हैं। तो उल्टा क्या हो जाएगा, बेनिफिशियल। बेनिफिशियल का मतलब जो बेनिफिट दे आपको, मतलब लाभकारी।
तो देखिए परनीशियस का उल्टा हो जाएगा बेनिफिशियल। एक है प्रोलॉन्ग्ड, तो प्रोलॉन्ग्ड पीरियड होते हैं जो काफी लंबे लंबे होते हैं, तो प्रोलॉन्ग्ड हो गया, तो प्रोलॉन्ग का मतलब लंबा। एक होता है रियूनियस, तो रियूनियस का मतलब एकदम विनाशकारी, ठीक है, बवंडर आ गया तो वो रियूनियस हो जाएगा। एक होता है रूथलेस, रूथलेस का मतलब एकदम कठोर हो, निर्दयी हो, उसे बोलते हैं रूथलेस। चलो आगे देखो, एक है ओप्यूलेंस। देखो ओप्यूलेंस का आपको समझ लेना है, ओप्यूलेंस का मतलब होता है जिसके पास पैसा वैसा बहुत कुछ हो, ठीक है, तो मतलब समृद्धि से बोल सकते हैं हिंदी में। तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, पॉवर्टी। पॉवर्टी का मतलब गरीबी हो जाएगा। एक है लग्जरी, ठीक है, तो इसका हो जाएगा आपका पॉवर्टी, इसका उल्टा हो जाएगा। एक है लग्जरी, आप सबने सुना होगा लग्जरी गाड़ीज होती हैं जो बहुत अच्छी होती हैं, पैसे मतलब बहुत कॉस्टली होती है। एक तो ट्रांसपेरेंस, ट्रांसपेरेंस का मतलब वो ट्रांसपेरेंट वाला जो पारदर्शी आमने देखा जा सके, ओपेक जिसमें नहीं देखा जा सके। वेल्थ माने क्या हो जाएगा, धन। तो दोस्तों यहां पर आपको रिवीजन इसलिए करवाया जा रहा है ताकि ये सब आपके हो जाए और आपको ये याद हो जाए। चलो अब देखो मैं यहां पर आपको इडियम्स एंड फ्रेजेस बताता हूं, जो भी अंडरलाइन किया हुआ है इसी का आपको समझना है कि इसका मतलब क्या है, बाकी टाइम पास आपको नहीं करना है क्योंकि पेपर में सिर्फ एक घंटे का वक्त दिया जाता है। आगे बढ़ जाते हैं, देखो अंडर, देखिए वाटर अंडर द ब्रिज, यहां पर समझना है कि वाटर अंडर द ब्रिज का यहां पर जो मतलब ईडियम है उसका मतलब क्या दे रखा है। देखो वाटर अंडर द ब्रिज का यहां पर है something, something which can not be changed, जिसे बदला नहीं जा सकता उसे बोलते हैं वाटर अंडर द ब्रिज. मतलब भाई ब्रिज है और ब्रिज के नीचे क्या है, वाटर है, पानी है। अब उसे आप चेंज नहीं कर सकते कि ऐसा नहीं है पानी को आप दूध बना दो, पानी को आप गंगा जल बना दो, ऐसा नहीं है। तो मतलब ऐसे ऐसे हल्का हल्का याद करना, something I can not changed हो जाएगा। चलेगा आगे बढ़ जाते हैं। आगे है आपका स्टिक टू माई गन्स। अब आपको समझना है कि स्टिक टू माई गन का मतलब क्या होता है। देखो भैया स्टिक टू माई लिख रहा है, माई का मतलब होता है वंस, कोई भी यहां पर पजेसिव लगा दो तो स्टिक टू माई गन्स का मतलब होता है कि होल्ड टू माई डिसीजन, अपने मन मुताबिक कोई काम करना, कोई भी डिसीजन को एकदम होल्ड पर रख देना, तो ये हो जाएगा hold on to my decision. क्या हो जाएगा, स्टिक टू माई गन। समझ में आ गया। आगे बढ़ जाते हैं। आगे देखो out of hand, out of hand ये कई बार रिपीट हुआ है सर। आउट ऑफ हैंड का मतलब होता है एकदम पूर्ण रूप से, कंप्लीटली, तो ये हो जाएगा कंप्लीटली। आगे देखो the salt of the earth, the salt of the earth, इसका मतलब होता है जो काइंड होता है, जो दयालु होता है। अच्छा वर्ड है the salt of the earth, मतलब जो दयालु होता है। आगे देखो टॉकिंग थ्रू हर हैट, वो अपने हैट से क्या कर रही है, बात कर रही है, ठीक है, उसके माध्यम से बात कर रही है। तो इसका मतलब है भाई मुंह से बात करते हैं, कोई टोपा टोपी से थोड़ी बात करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, टॉकिंग नॉनसेंस, मतलब जो भी बात हो रही है वो कैसी हो रही है, टॉकिंग नॉनसेंस हो रही है, जो इसका कोई मतलब नहीं है, सिर्फ बेकार की बातें, बकवास, बिना मतलब की बातें हो जाएगा। चलेगा दोस्तों, दोस्तों मैंने यहां पर आपको समझा दिया। अब इधर है आपका वन वर्ड, और चलो इसको भी याद कर लो। देखो, someone who scientifically studies the bird, जो पक्षियों की पढ़ाई होती है, तो पक्षियों की पढ़ाई करने वाले डॉक्टर साहब को क्या बोलते हैं, इसको आपको याद करना है, याद कर लीजिए अभी, उसे बोलते हैं देखिए ऑर्निथोलॉजिस्ट। तो ये डी वाला एकदम सही हो जाएगा, ठीक है, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। ऑर्निथोलॉजिस्ट बोलते हैं पक्षियों का अध्ययन करने वाला। एक है देखो इसमें इधर का अर्थो, देखो अर्थोलॉजिस्ट, तो भैया अर्थोलॉजिस्ट तो कुछ होता ही नहीं, इसने तो सिर्फ गलत बता दिया, तो बस कंफ्यूज करने के लिए उसने स्पेलिंग ऐसी बना दी है, जब तो ये तो गलत बात है, ऐसा तो कोई मतलब नहीं होता है। चलेगा। एक, एक और इसमें ऑर्थोपेडिक, तो ऑर्थोपेडिक तो सबको पता होगा, हड्डियों से संबंधित जो डॉक्टर होता है उसे बोलते हैं ऑर्थोपेडिक, ठीक है। तो बी वाला एक बचा इसमें ऑर्थोडोंटिस्ट, तो इसमें डोंट मतलब दांत जैसी आ रही है, तो दांत का जो डॉक्टर होता है स्पेशलिस्ट उसे बोलते हैं। आगे देखो, something which is imagined to be real but actually does not exist, उससे क्या बोलते हैं, जो ऐसा लगता है कि भाई ऐसी चीज है लेकिन वो रियल नहीं है, एग्जिस्ट नहीं है, उसे बोलते हैं फिगमेंट। क्या बोलते हैं उसे? फिगमेंट, जो एकदम मनगढ़ंत है, एकदम काल्पनिक है, तो फिगमेंट उसको बोलते हैं। एक देखो मिराश, तो मिराश का मतलब होता है जैसे आपने देखा कोई चीज धोखा होती है, ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा ना मिराश, मिराश का मतलब मरीज का टाइप का, उसे बोलते हैं। एक तो शेडो, शेडो का मतलब हो जाएगा परछाई। आगे बढ़ जाते हैं, आगे देखो समवन हैविंग मैनी स्किल्स, ऐसा इंसान जिसके पास बहुत सारी स्किल्स हैं तो उसको क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं वर्सेटाइल। ये तो मैंने सबको पता होगा ना, वर्सेटाइल का मतलब बहुमुखी प्रतिभाशाली, जिसके अंदर बहुत ज्यादा टैलेंट है, अलग-अलग स्किल्स हैं। एक है इसका प्रोजेक्टाइल, देखो प्रोजेक्टाइल का मतलब होता है आगे धकेलने वाला, कोई आगे बढ़ा रहा है आपको, ठीक है, पीछे ट्रैक्टर है आगे, मतलब सॉरी आगे ट्रैक्टर है पीछे ट्रॉली है, ठीक है, और पीछे भी एक और ट्रैक्टर लग गया तो उसमें धक्का दे रहा है, दे दनादन। आगे देखो साइक्लोस्टाइल, तो देखो साइक्लोस्टाइल का मतलब होता है वही चक्र वगैरह, उसे साइक्लोस्टाइल बोलते हैं। एक इसमें एंग्लोफाइल, एंग्लोफाइल का मतलब होता है अंग्रेजी से प्यार करने वाला, उसे बोलते हैं एंग्लोफाइल। समझ में आ गया, सब कुछ आपको याद किया जा रहा है ताकि ये आपके हो जाए। आगे बढ़ जाते हैं, आगे देख लीजिएगा, आगे to officially take private property away to seize, तो भैया सीज की बात यहां पर बात की जा रही है, तो इसका मतलब हो जाएगा कॉन्फिस्केट। तो कॉन्फिस्केट का मतलब होता है जब्त कर लेना, ठीक है। ऑफिशियली ऊपर से एकदम प्राइवेट प्रॉपर्टी है कोई और, उसको क्या है, अब क्या ऑफिशियली उसे क्या किया जाएगा, कॉन्फिस्केट, मतलब उसे जब्त कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर जब्त करने की बात की जा रही है तो कॉन्फिस्केट हो जाएगा। एक देखो ऑफर, भैया ऑफर का मतलब क्या होता है, ऑफर का मतलब होता है प्रस्ताव वगैरह, उसे बोलते हैं ऑफर। ऑफर एक होता है एनेक्स, एनेक्स का मतलब होता है किसी में ऐड कर देना, जोड़ देना, संलग्न कर देना। एक होता है हाईजैक, हाईजैक का मतलब होता है अपहरण करना। तो अगर कोई प्रॉपर्टी आप उसे ऑफिशियली मतलब एक तरह से कानून के हिसाब से करेंगे तो उसे आप हाईजैक तो नहीं कह सकते ना। चलो आगे, अब इनको आपको सेट करना है और इनको आपको सही करना है, एक स्पेलिंग ये बनता है। आगे देखिएगा, पहला एक क्वेश्चन है इसमें मिन्यूबर, तो देखो मिन्यूबर का आपको सेम स्पेलिंग और सही बताना है, तो याद होगा तो ही कर सकते हैं आप। तो मिन्यूबर का पहला वाला स्पेलिंग एकदम सही है। एक देखो वेनेरेबल, तो वेनेरेबल का जो एग्जैक्ट मीनिंग है वो है आपका फर्स्ट वाला, ए वाला। इस वेनेरेबल अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है कि आदरणीय, ठीक है, वेनेरेबल आदरणीय। और एक होता है मिन्यूवर, मिन्यूवर का मतलब होता है एकदम किसी की चाल वगैरह, हम उसे बोल सकते हैं कि चाल है, या फिर कोई मतलब क्या वॉर प्रैक्टिस कर रहा है तो उसको भी हम मिन्यूवर बोलते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको रिपीट करवा दिया और इसके साथ चलो मैं इसका एक बार रिवीजन और फास्ट करवा देता हूं ताकि एक बार ये सारे कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ जाए, क्योंकि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है ना, इसलिए थोड़ा सा इन पर मेहनत करना जरूरी है। चलो water under the bridge, bridge के नीचे पानी तो भैया चेंज नहीं हो सकता, तो ये हो जाएगा something I can not change. आगे देखो स्टिक टू माई गन, इसका मतलब है कोई भी डिसीजन को होल्ड पर रख देना, तो बी वाला सही हो जाएगा। Out of hand, out of hand का मतलब होता है पूर्ण रूप से, completely. The salt of the earth का मतलब होता है काइंड, जो दयालु होता है। आगे टॉकिंग थ्रू हैट, इसका मतलब हो गया टॉकिंग नॉनसेंस। बताओ, मतलब टोपा टोपी से बात कर रही है तो ये तो गलत बात हो जाएगा ना। अब टोपी बोलते हैं हैट, उससे बात नहीं होता, मुंह से बात होता है। आगे देखो someone who scientifically studies the world, तो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं ऑर्निथोलॉजिस्ट। आपको समझ में आ जाएगा, चिंता मत करो। और देखो ऑर्थोडोंटिस्ट, इसका मतलब दांतों से संबंधित है वो डॉक्टर। एक है ऑर्थोपेडिक जो हड्डियों से संबंधित है, ठीक है। आगे देखो और इसमें वही वाला फिगमेंट हो जाएगा, something which is imagined to be real, ऐसा लगता है रियली लेकिन है नहीं, तो वो ये काल्पनिक फिगमेंट हो जाएगा। मिराश, मिराश का मतलब मरीज का, शेडो का मतलब क्या हो जाएगा, परछाई हो जाएगा। तो सब कुछ आपको क्या है बेसिकली अगर आप धीरे धीरे याद करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा। इनसाइट, इनसाइट का मतलब कोई परख वगैरह जिसे बोलते हैं। आगे देखो समवन हैविंग मैनी स्किल्स मतलब वर्सेटाइल हो जाएगा। आगे to officially take private property away to seize confiscate, तो ये बी वाला एकदम सही हो जाएगा। एनएक्स का मतलब होता है किसी चीज में ऐड कर देना। दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको रिवीजन भी करवा दिया, चलो फटाफट से एक बार और रिवीजन करवा देता हूँ, उसमें पांच क्वेश्चन है वो थोड़ा जरूरी है, देखिएगा। इसमें इधर रखा है it was he who came running in the house, इसका मतलब है आप अगर बाहर से कमरे में आ रहे हैं तो इनकी जगह पर क्या आएगा, इनटू आएगा। Her mother does not approve of, तो ऑफ एक प्रीपोजिशन है, इसके बाद जो वर्ब आएगा ना वो आईएनजी के साथ आता है, तो टू ओ की जगह गोइंग आ जाएगा। तीसरे वाले में कोई भी गलती नहीं है, आपका टाइम पास नहीं कर रहा हूं। My aunt was first to get a degree, तो यहां पर देखो ऑर्डिनल नंबर है, तो ऑर्डिनल नंबर से पहले हमें क्या लगाना पड़ता है, द, फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे हो तो आपको दा लगा देना है उससे पहले। यहां पर देखो, यहां पर देखा सिंस, तो सिंस के बाद क्या दे रखा है ये, ये देखा है सिंपल पास्ट, तो इससे पहले होगा वो प्रेजेंट परफेक्ट होगा, तो हेड की जगह पर है। दोस्तों मैंने इनको एक एक करके समझा दिया है, आप इनका फर्स्ट पार्ट देख लीजिएगा। मैं।